हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं Nabeel. iOS 17.4 beta 3 Apple ने कर दिया रिलीज। iOS 17.4 के फाइनल वर्जन के तरफ हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। ये काफी बड़ा अपडेट रहने वाला है, काफी सारे इसमें नए फीचर्स आने वाले हैं और साइड लोडिंग वगैरह के बारे में आपको मैं पहले बता ही चुका हूँ। लेकिन इस वाले अपडेट के अंदर बेटा 3 में भी काफी सारे नए नए फीचर्स आए हैं, वो फीचर्स को चेकआउट करेंगे और क्या कुछ इसमें खास है, क्या कुछ इसमें सही है, गलत है, वो सब देखेंगे। क्या आपको अपडेट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, इस सब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अपडेट के साइज के बारे में। तो साढ़े छह सौ एमबी के आसपास का आपको अपडेट देखने मिलना चाहिए अगर आप बेटा 2 से बेटा 3 पे जा रहे हो तो। अगर आप स्टेबल वर्जन से बेटा पे जा रहे हो या फिर बेटा 1 से या फिर कोई और वर्जन से जा रहे हो तो आपको हो सकता है अपडेट का साइज जीबी में देखने मिले, एक जीबी, दो जीबी, तीन जीबी, चार जीबी, पांच जीबी, छह जीबी तक भी अपडेट का साइज निकल के आ सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना, इससे कोई फर्क पड़ता नहीं, बस आपको बता रहा हूं मैं यहाँ पे साढ़े छह सौ से सात सौ एमबी के बीच का अपडेट आपको देखने मिलने वाला है अपने फोन पे। अपडेट करने से पहले और बाद का डेटा भी चेक कर लेते हैं। तो 17.4 ही था अपडेट करने से पहले। अवेलेबल फ्री स्पेस थी eight one one point nine three GB, eight one two GB पकड़ लेते हैं। और यहाँ पे अपडेट करने से पहले का जो build number था वो उसके एंड में ई था। अपडेट से पहले का जो मोडेम फर्मवेयर था वो था two dot five one dot zero one. और अपडेट के बाद यहाँ पे सबसे पहली चीज जो आप देखेंगे वो है iOS version, वो है 7.4 ही, क्योंकि बेटा वर्जन है, वर्जन सेम रहेगा लेकिन उसका जो build number है वो चेंज होता रहेगा। अवेलेबल फ्री स्पेस देख सकते हैं कितनी ज्यादा यहाँ पे बढ़ गई, 829.9 यानी कि 830 जीबी हो गई है। इतना कभी बढ़ती नहीं, जनरली कम हो जाती कभी कभार, लेकिन यहाँ पे ये बहुत अच्छी बात है। तो डेफिनेटली यहाँ पे iOS 17.4 जो है अच्छा अपडेट रहने वाला है, ऐसा लग रहा है। आगे आने के बाद देखेंगे अपडेट में क्या रहता है क्या नहीं। और यहाँ पे build number के एंड में आपको डी देखने मिलेगा, यानी कि इसका बेटा 4 भी ज्यादा करके आता नजर आ रहा है। उसके बाद आरसी वर्जन और उसके बाद फिर फाइनल स्टेबल वर्जन देखने मिलेगा हमको। और इसके साथ दोस्तों इस अपडेट के अंदर नया मोडेम फर्मवेयर भी देखने हमको मिल रहा है जो है two dot five one dot zero three. तो यहाँ पे network रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम था अगर बेटा 2 में, तो बेटा 3 में एप्पल ने यहाँ पे उसको फिक्स करने की कोशिश किया है इस नए मोडेम फर्मवेयर की मदद से। अब फटाफट से देख लेते हैं दोस्तों इस अपडेट के अंदर क्या कुछ नया है। तो कुछ यूजर्स को जो है नया हेलो स्क्रीन देखने मिला था, मुझे नहीं मिला, फोन रीस्टार्ट हुआ तो, तो वो अगर आपको देखने मिला है, अगर आप ये वाले वर्जन पे हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। सफारी के अंदर अगर आप एड्रेस बार देखते हो, यहाँ पे जहाँ पे आप वेबसाइट का एड्रेस डालते हो, तो ये श्रिंक हो गया है थोड़ा इस वाले अपडेट के अंदर, दोनों साइड से छोटा हो गया है। लेकिन अगर आप स्टेबल वर्जन चला रहे हो तो उस पर आपको ऐसे ही छोटा एड्रेस बार ही देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप बेटा 2 पे थे तो बेटा 2 में थोड़ा सा ये वाइड था। मैंने आपको बेटा 2 के अंदर बताया था कि यहाँ पे स्टॉप वॉच के लिए लाइव एक्टिविटी जो है वो आ चुकी है, लेकिन वो लाइव एक्टिविटी अब यहाँ पे एप्पल ने हटा दिया। तो यहाँ पे टाइमर के लिए है लेकिन स्टॉप वॉच के लिए नहीं। अगर आपको पता नहीं लाइव एक्टिविटी क्या है तो आपको बता देता हूँ। यहाँ पे टाइमर ऑन कर देता हूँ। टाइमर ऑन करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट दबा देता हूँ और यहाँ पे देखिए लाइव एक्टिविटी में चला गया टाइमर वाला ऑप्शन यहाँ पे अपने डायनामिक आइलैंड के अंदर, लेकिन ये स्टॉप वॉच के लिए नहीं है था, लेकिन अभी एप्पल ने उसको हटा दिया, आना चाहिए। एक और फीचर जो है यहाँ पे एप्पल ने यहाँ से हटा दिया है। इसके लिए हम प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में चले जाते हैं और उसके बाद जाते हैं एनालिटिक्स एंड इंप्रूवमेंट के अंदर और यहाँ पे नीचे चले जाते हैं तो यहाँ पे इंप्रूव वॉलेट कनेक्शंस करके एक फीचर था जो मैंने आपको पिछले अपडेट के अंदर बताया था, लेकिन अभी एप्पल ने यहाँ से वो चीज हटा दिया। तो एप्पल वॉलेट से रिलेटेड है, बाकी आपके कुछ काम का नहीं है। एप्पल को ही आप डेटा भेजेंगे इसके जरिए से और एप्पल उसको इंप्रूव करेगा। जैसे यहाँ पे इंप्रूव सीरी एंड डिक्टेशन है, वैसे ही वो भी एक यहाँ पे ऑप्शन था। अगर आपने एप्पल वॉच को भी बेटा वर्जन पे अपडेट किया, जो कि मैंने किया नहीं है मेरी वॉच को, क्योंकि थोड़ा इश्यूज होते हैं उसके अंदर काफी प्रॉब्लम आती है, तो उसमें जेस्चर्स के अंदर आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा जहां पे आप डबल टैप को जो है इग्नोर पे रख सकते हैं जब एप्पल विजन प्रो यूज करते हैं तो। ये सारे नए फीचर्स जो है एप्पल ने इस वाले अपडेट के अंदर दिया है दोस्तों। इसके अलावा और कोई नया फीचर आपको इस वाले अपडेट में देखने नहीं मिलने वाला। लेकिन ओवरऑल iOS 17.4 में काफी सारे नए फीचर्स है जो beta one, beta one re release और बेटा टू के अंदर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और ये जो नए फीचर्स है इनमें साइड लोडिंग सबसे बड़ा फीचर रहने वाला है जो फिलहाल ईयू के लिए आएगा, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पे भी इंडिया में हमको जल्दी देखने मिलेगा वो। फीडबैक ऐप में चलते हैं, यहाँ पे एप्पल ने इनके रिलीज नोट जो है इसके लिए अपडेट नहीं किया है। iOS 17.4 beta 2 के लास्ट नोट्स और बेटा 3 के नोट्स यहाँ पे नहीं है, लेकिन एप्पल ने अपने डेवलपर वेबसाइट के अंदर इसके बारे में अपडेट दिया है कि इसमें क्या कुछ बग फिक्स किया है। तो यहाँ पे रिजॉल्व इश्यूज आप देख सकते हैं, काफी सारे इश्यूज जो है वो रिजॉल्व है। थ्री डी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड इशू जो है वो रिजॉल्व है फ्री फॉर्म ऐप का। जो नए फीचर्स है वो भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। तो काफी कुछ इश्यूज फिक्स करने में यहाँ पे एप्पल वर्क कर रहा है। एयर ड्रॉप रिलेटेड इशू भी यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है। और ये जो फिक्स्ड इश्यूज है इसकी लिस्ट काफी आपको लंबी देखने मिलेगी, तो ये आप developer dot Apple dot com पे जाके पढ़ भी सकते हैं। अब क्योंकि ये बेटा अपडेट है और ये मेरा फोन जो है ये मैं बेटा अपडेट्स के लिए मैंने इसको डेडिकेटेड रखा हुआ है 14 प्रो मैक्स को, तो यहाँ पे मैं Battery life आपको नहीं बताता, लेकिन 17.3.1 में बहुत फैंटास्टिक Battery life मिल रही है और उसका वीडियो आपको कल देखने मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं इस फोन को यूज नहीं करता, बस अपडेट्स यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ, थोड़ा बहुत चेक करता हूँ और उसके बाद आपको यहाँ बताता हूँ। लेकिन ये बेटा अपडेट्स की बात कर रहा हूँ, स्टेबल वर्जन की नहीं। लेकिन जब आगे जाके जब 18 का आएगा तब जो मेरा 15 प्रो मैक्स है उसको मैं बेटा के लिए रख दूंगा और उसके टाइम पे मैं प्रॉपर्ली उसको चेक करूंगा, क्योंकि दोनों फोन पे एक एक सिम डाल के उसको प्रॉपर्ली यूज करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए जो स्टेबल वर्जन है उसके बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे पाता हूँ, इसलिए मैंने अपने प्राइमरी डिवाइस पे वो वाला रखा है। बाकी यहाँ पे Battery life आपको अच्छी मिलनी चाहिए क्योंकि हीटिंग इशू इस वाले अपडेट में मुझे लगा नहीं, मैंने इसको अपडेट कर लिया था काफी टाइम पहले, मतलब आज ही आया अपडेट, कल रात में आया इनफैक्ट। तो यहाँ पे जो नॉर्मल मैंने इसको यूज किया तो इसमें मुझे हीटिंग इशू कोई खास नजर नहीं आया। तो Battery life मैं एक्सपेक्ट करता हूँ इस अपडेट में भी अच्छी रहेगी। network रिलेटेड भी यहाँ पे मुझे कोई इशू नजर नहीं आया, हालांकि इसमें सिम कार्ड है, प्राइमरी डिवाइस नहीं है तब भी, और मैं थोड़ा बहुत यूज करके इसको देखता हूँ तो network रिलेटेड मुझे कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नजर नहीं आया और नया मोडेम फर्मवेयर भी आया है इसमें। storage की बात करें तो यहाँ पे storage के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इसके अंदर storage बहुत ज्यादा बढ़ गई है मेरी। अब देख लेते हैं एक बार कितनी बता रहा है। तो यहाँ पे iPhone storage में हम जाते हैं और यहाँ पे एक बार देख लेते हैं कोई storage बग है या नहीं। और इस वाले पर्टिकुलर फोन में हमेशा ये लोडिंग के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगाता है मेरा फोन। अभी लोड हो चुका है, एक मिनट इसने लगा दिया है और नीचे चल के देखते हैं तो सिस्टम यहाँ पे six point three two GB है जो कि फ्लक्चुएटिंग रहता है, ज्यादा नहीं, एकदम नॉर्मल है। मेरे स्टेबल वर्जन वाले फोन पे वन जीबी ही रहता है, one point zero seven GB. तो यहाँ पे इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ गया है तो ये अच्छी बात है। अभी भी देख लेते हैं तो यहाँ पे देखिए eight twenty eight point six seven, थोड़ा यूज करेंगे कम ज्यादा होता है, लेकिन अगेन eight hundred and twelve GB था अवेलेबल फ्री स्पेस अपडेट से पहले और अभी इतना ज्यादा बढ़ चुका है, तो ये अच्छी बात है। परफॉर्मेंस ओवरऑल जनरल अच्छा है, मैंने ऐप्स वगैरह खोल के इसमें देखिए कोई दिक्कत नहीं आ रही। अभी यहाँ पे गीकबेंच के स्कोर देख लेते हैं बिफोर एंड आफ्टर वाले। तो सीपीयू स्कोर देखते हैं सबसे पहले। तो इसके पहले वाला अपडेट आया था सात फरवरी को और two six four zero six nine six four था इसके अंदर सीपीयू का स्कोर। और आज अगर देखेंगे तो सिंगल कोर तो टू सिक्स थ्री थ्री है, लेकिन मल्टी कोर स्कोर जो है सिक्स ट्रिपल फाइव हो चुका है। तो ये थोड़ी कंसर्निंग चीज मुझे लग रही है क्योंकि six thousand seven hundred, eight hundred और सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास था, अब फिर से ये पीछे चला गया है जहां पे सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास मल्टी कोर हमने देखा था स्कोर। तो यहाँ पे ये थोड़ी सी एक बात कंसर्निंग है। 17.4 का स्टेबल वर्जन आ जाएगा उस टाइम पे हम प्रॉपर्ली इसको चेक करेंगे अपने प्राइमरी डिवाइस पे और आपको बताएंगे भी। अभी फिलहाल इसके बारे में थोड़ा सा आप अलर्ट रहिए, ध्यान देना इसके ऊपर। और जीपीयू का स्कोर देखेंगे twenty two thousand eight thirty two था पिछले वाले अपडेट के अंदर और वापस अब ट्वेंटी थ्री प्लस चला गया। जीपीयू के अंदर कोई दिक्कत नहीं, तो गेमर्स वगैरह को टेंशन लेने वाली बात इसमें नहीं है। अब फटाफट से कैलेंडर ओपन करके मैं आपको बताता हूँ कि अगला अपडेट आपको कब देखने मिल सकता है। तो अगला अपडेट आपको अगले हफ्ते सेम टाइम पे 20 या 21 तारीख के आसपास, 20 तारीख को जनरली रात में एप्पल पुश कर देता है, लेकिन बेटा अपडेट की वीडियो जो है मैं अगले दिन बना देता हूँ। स्टेबल वर्जन की थोड़ा रात में जाके आप लोग के लिए बना देता हूँ, क्योंकि अपने पास इंडियन टाइम में अपडेट आता है और यूएस में जो है सुबह आता है, तो वो लोग दिन में बना सकते हैं। रात में 11-12 बजे ऑफिस आके अपडेट की वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा आप लोग समझ लेना। बाकी स्टेबल वर्जन की वीडियो तो मैं देने की आपको कोशिश करता ही हूँ। तो 20 तारीख को अगला अपडेट आ सकता है, मोस्ट प्रॉब्ली वो बेटा 4 रहेगा, आरसी भी हो सकता है लेकिन मुझे लगता नहीं। और आरसी वर्जन आपको लास्ट वीक ऑफ फरवरी में देखने मिल सकता है, जिसके बाद मार्च फर्स्ट वीक में आपको iOS 17.4 जो एक बहुत ही बड़ा अपडेट रहने वाला है उसका फाइनल स्टेबल वर्जन देखने मिल सकता है। 17.5 के ऊपर भी एप्पल वर्क कर रहा है और जैसे ही इसका स्टेबल वर्जन आ जाएगा तो 17.5 का हमको बेटा वर्जन भी देखने मिल जाएगा और ये भी मार्च के फर्स्ट वीक में ही आपको देखने मिलेगा। यही दिखानी दोस्तों iOS 17.4 beta 3 की क्या आपको ये वाला अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए। अगर आप बेटा 2 पे हो तो अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए, अगर बेटा 2 पे नहीं हो स्टेबल वर्जन पे तो कोई भी जरूरत नहीं है जाके iOS 17.4 beta 3 इंस्टॉल करने की। कल आपको मैं iOS 17.3.1 का जो रिव्यू वीडियो है वो देने की कोशिश करूंगा। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका है, बस ये अपडेट पहले आई थी तो ये अपडेट की वीडियो में डाल रहा हूँ और इसके बाद आपको उस अपडेट की वीडियो देखने मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.